यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ निकाह नामे के दर्ज नाम के मताबिक अप्लिकेशन देने को कहा था जिसे उन्होंने खारज कर दिया विकास ने बताया कि तनवी सेट के निकाह नामे में उनका नाम शदिया अनस है जबकि अप्लिकेशन और दूसरे कागजात पर तनवी सेट नाम लिखा है विकास मिश्रा ने बताया कि कई बार लोग फर्जी पासपोर्ट बनाने के लिए नाम बदलनी का सहरा लेते हैं इसलिए हमें इसकी गहनता से जांच करनी पड़ती है तनवी और अनस्त के मामले में भी मैं सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रहा था यूपी पुलस ने सोशल मीडिया पर एक फोटो वाइरल होने के बाद माफी मागी है तरसल हापुर में गौकशी के शक में भीड ने कासिम और समयुद्दीन नाम के दो शक्स की बेरहमी से पिटाई की थी पिटाई से कासिम की मौत हो गई जबकि समयुद्दीन बुरी तरह से घायल है इस घटना के बाद मामले से जुड़ी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई है इस तस्वीर में दिख रहा है कि चार लोग खून से लटपत मौहमद कासिम को हाथ पैर पकड़ कर लटकाते हुई लेकर जा रही है उनके साथ पुलिस वाले भी चल रही है यूपी पुलिस ने इस मामले को रोड रेज में दर्श किया था अब इस तस्वीर के वाइरल होने और उसकी कवरिज के बाद यूपी पुलिस ने इस खटना पर माफी मांगी है यूपी पुलिस ने अपने अधिकारे को ट्विटर हैंडल से माफी मांगी है यह तस्वीर जो आप देख रहे हैं वो तस्वीर अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है साथी ट्विटर के मात्यम से यूपी पुलिस ने आप माफी मांगी है और साथी आपको बताने कि इस माफी नामे में यूपी पुलिस ने अपने ओफिशल ट्विटर हैंडल पर लि पकड़ कर हाथ पैर से पकड़ कर लेकर जा रही है पुलिस वाले भी साथ हैं पुलिस ने रोड रेस का मामला इसमें दर्ज क्या था दरसल लिंचिंग का केसी है और साथी इस मामले में यूपी पुलिस ने अब माफी मांगी है झाल